दोस्तो हमारे जिन्दगी में कुरोना के आने से वर्क फ्रॉम हूम तो एक आम बात हो गई है और साथी साथ आज कल आजने प्लाहाई भी होने लगी है जिसके वज़ा से लोगों को काफी समय तक अपनी आखे केंप्यूटर या फिर मोबाईल के स्क्रीन पर नजर लगाए र रखती है तो आज किसी वीडियो में मैं आपको छे ऐसी बाते बताऊंगा जिसे अपना कर आप अस्क्रीन के सामने पूरा रात दिन ही क्यों ना बैठा रहें लेकिन आपकी आखों की रौसनी कम नहीं होगी तो वीडियो को सुरू करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल हे करेंटर को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर लें तो चलिए सूरू करते हैं दोस्तो अपनी आखों को लाइट इफेक्ट से बचाने के लिए पहला उपाय है बार बार पलक जबकाना दरसल बात यह है कि लगतार अस्क्रीन पर देखने से उससे निकलने वाली लाइट हमारी आखों को सुखा देती है मतलब ड्राइ कर देती है जिससे आखों में जलन जैसी समस्या होने लगती है तो यह जरूरी है कि आप बार बार पलक जबकाते रहें जिससे कि आपकी आखे नम हो जाए दूसरा उपाय है ब्रेक लेना कम से कम ह आख से 10 मिनट के लिए अपनी आखों को कहीं और फोकस करें और कोशिस करें कि हरी रंग यानि ग्रीन कलर को देखे या फिर अपने से दूर रखी चीजों पर फोकस करें नमबर 3 पर है बार बार पानी पीना मतलब कि एक इनसान को एक दिन में जितना पानी की जरूरत होती है उतना आपको पानी जरूर पीना चाहिए इससे सरीर को हाइडर्ट रखने में मदद मिलती है नमबर 4 पर है ज्यादा मातरा में ओमेगा थेरी फैटी एसिड का सेवन करना एक रिसर्च के अनुसार ओमेगा थेरी फैटी एसिड को भरपूर मातरा में खाने से ड्राइ आइज के समस्या से राहत मिल सकती है और अक्रोट, फलैक्स सीड्स, चीज सीड्स जैसे पोसक, तत जी और खजूर जैसी चीजों का जरूर इस्तेमाल करें और नमबर 6 पर है नायट मोर्ड जिसे आपको अपने कम्प्यूटर लैप्टोप या मुमईल में ओन करना होता है ये हर मोबाइल और कम्प्यूटर में अलग-अलग नामों से होता है जैसे कि नायट मोर्ड और I comfort द आपके आखे भी बिल्कुल सवस्त रह सकती है तो दोस्तो जाने से पहले हमारे चैनल हेल्थ मोनिटर को भी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर ले लाइक करे, कमेंट करे और अपने दोस्तों और परिवारों के साथ सेर भी जरूर करे ताकि उन्हें भी इन बातों का जरूर पता चले